नमस्ते बालकों तो आज मैं अर्चतनंदा आयाटी बॉंबे का चात्र आपको पढ़ाऊंगा प्रायोगिक ज्यामिती याने की प्रैक्टिकल ज्यामिट्री और यह कक्षव साथ का एक अध्याय है तो अपनी रोजाना जिंदगी में हम कई चीज़े देखते हैं जैसे उंची इमारते या फिर छोटी चीज़ें जैसे हमारे कमरे में पढ़ा हुआ लकड़ी का मेज इन सब चीज़ों को बनाने से पहले हमें कागज पर उनका पूरा नक्षा तयार करना पड़ता है और उसमें हमारी मदद करता है प्रायोगिक ज्यामिती तो पाठ का उदेश इस पाठ में हम देखते हैं हम क्या पढ़ने वाले हैं तो आपको एक दी हुई रेखा के समानतर रेखा खीचना सिखाया जाएगा जैसे कि मान दीजी मैं आपको एक रेखा दे देता हूँ और उसी कागज पर किसी और स्थान पर एक और बिंदू दी गई है तो उस बिंदू से निकलने वाली एक रेखा जोके हमारी पहली दी हुई रेखा के समानतर है वह कैसे बनाई जाए आपको यह सिखायेंगे इसके पस्चात हम त्रिबूजों के गुणों तथा भुजाओं वाले अध्याय को याद करेंगे और उसमें देखेंगे हमने क्या पढ़ा था और उसके पस्चात हम देखेंगे कि दिये गए माप समूओं की सहायता से त्रिबूज का निर्मान कैसे किया जाता है तो आईए देखते हैं एक दी हुई रेखा के समानतर उस बिंदू से होकर रेखा कैसे खींचें जो उस रेखा पर स्थित नहीं है आपको ऐसा लग सकता है कि ये कैसे संभव है पर हम एक प्रकार तथा एक रूलर की मदद से देखेंगे कि हम ये कैसे बनाएंगे और कोई दोर समानतर रेखाओं को कहा जाता है पैरलल लाइंज तो आज हम सीखेंगे ड्रोइंग पैरलल लाइंज तो इस पार्ट में मैं आपको जो भी पढ़ाऊंगा वह चित्रों के माध्यम से पढ़ाऊंगा क्योंकि पार्ट का नाम ही प्रायोगिक जामिती है और रोजाना जिंदगी में हमें जो दिखता है उसे पढ़ना तथा याद रखना और समझना सबसे आसान होता है तो अब हम देखेंगे कैसे दो समानतर रेखाओं कहींचें तो सबसे पहले एक रेखा L लीजिए और उसके बाहर कोई स्थित एक बिंदू A लीजिए अब रेखा L पर ही एक अन्या बिंदू B लीजिए और A को B से जोडने वाली रेखा बनाईए जैसा कि हमने चित्रे 2 में दिखाया इसके बाद बिंदू B को केंद्र मान कर और कोई सुविधा जनक तरिज्या लेकर L को C पर और B A को B पर काटने वाला एक चाप खीजिए जैसा कि हमने चित्रे 3 में दिखाया है अब A बिंदू को केंद्र मान तर हुए और चित्रे 3 वाला ही तरिज्या लेते हुए AB को G पर काटने वाला एक चाप EF खीचिए जैसा कि हमने चत्रचार में दिखाया है अब परकार के नुकेले सिरे को C पर रखिए और इसे खोल कर इतना कर लीजिए कि जो पैंसिल का नोक है वे D पर रहे अब G को केंद्र मान कर और परकार का खुलाव उतना ही रखते हुए जितना हमने पहले रखा था एक चाप खीचिए जो चाप EF को H पर काटे अब AH को मलाते हुए एक रेखा M खीचिए तो जो रेखा L है तथा रेखा M है वह दूनों एक दूसरे के समांतर होंगे अब हम देखते हैं इसमें समांतर रेखा में हम जानते हैं कि कोई दो अंतर कोण है तो वो एक दोनों कोण बराबर होने चाहिए तो जब हमने उन दोनों के खुलाव को बराबर रखा था तब ही हमने ये निश्चे कर लिया था कि हमारा जो कौन CBD है तता हमारा कौन HAG है बहे दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे तता हमारी रेखाएं समांतर बनेंगी तो इससे पहले कि हम त्रिभुजों को इदक्षना के बारे में पढ़ें हम एक बार त्रिभुजों के गुणों तता भुजाओं वाले अध्याए को याद कर लेते हैं फिर से हम चित्रों के माध्य हम से देखेंगे तो चित्र एक में आप देख सकते हैं कि एक त्रिभुज के बायर कोण उसके दोनों अभिमुक अंतर कोणों के योगफल के बराबर होता है यानि कि कोण तीन कोण एक और कोण दो के योगफल के बराबर है इसके बाद चित्र दो में देखते हैं त्रिबुज के तीनों अंत्र कोणों का योग 180 डिगरी होता है मतलब कोण एक, कोण दो तथा कोण तीन का योग 180 डिगरी के बराबर है इसके पस्चात चित्र तीन में हम देखते हैं त्रिभुज की किनी भी दो भुजाओं की लंबाईयों का योग तीसरी भुजा की लंबाई से अधिक होता है मतलब की A और B का योग C से अधिक है इसी प्रकार A और C का योग B से अधिक है और B और C का योग A से अधिक है इसके बाद चितर चार में हम देखते हैं एक समकोन त्रिभुज में कंड पर बना वर्ग शेश दो भुजाओं के वर्गों के योग फल के बराबर होता है इसका मतलब है A और B का जो वर्ग है उसका योग C के वर्ग के बराबर है तो पीछे हमने त्रिभुज की बुजाओं और कोनों के बारे में पढ़ा अब एक त्रिभुज को प्राप्त करने के लिए निमन लेखित माप समोह में से कोई भी एक दिया हो तो हम त्रिभुज का निर्मान कर सकते हैं सबसे पहले या तो हमें वह तीन भुजाएं दे सकते हैं या फिर दो भुजाएं और उनके बीच का कोन तीसरे नमबर पर हमें अगर वो है दो कोन और उसके बीच की भुजा दे दे तो भी हम एक त्रिभूच का निर्मान कर सकते हैं और या फिर समकोंड त्रिभूच के लिए कर्ण और एक पाध दे या फिर हमें दोनों पाध दे दे तो हम उन दोनों पाध का इस्तेमाल करकर और पाइथोगरस गर्ण लगाके कर्ण निकाल सकते हैं और हम समकोंड त्रिभूज का निर्मान कर सकते हैं। एक त्रिभूज की रचना जब उसकी तीनों बुझायों की लंबाईयां दी हों। इसे कहते हैं S, S, S कसोटी और S साइड के लिए कहा जाता है। तो साइड, साइड, साइड कसोटी। हम इसे एक उधारण की सहाइता से पढ़ेंगे, तो इसके लिए उधारण देख लेते हैं, एक त्रिभूज A, B, C की रचना करेंगे, जबकि A, B, 5 cm के बराबर है, B, C, 6 cm और A, C, 7 cm है। तो जैसे हमने पीछे देखा, हम S, S, S कसोटी की सहाइता से त्रिभूज A, B, C का निर्मान करेंगे, तो दी गई मापों की सहाइता से हम पहले एक रफ आकरिती बना लेते हैं, जिससे हमें आगे बढ़ने में सहाइता मिलेगी, जैसा कि हमने चित्र एक में दिखाया है, त अतह, B को केंदर मान कर और पांच सेंटी मीटर तरिज्या लेकर एक चाप खीचेंगे, जैसा कि चित्र तीन में दिखाया है, अब A इस चाप पर ही कहीं स्थित है, एक बिंदू है, तो हम इस बिंदू A को जानने के लिए त्रिभूज की तीसरी भुजा की माप की सहाइता लेंगे, इसके बाद हम बिंदू C से बिंदू A की दूरी 7 सेंटी मीटर है, हम यह भी जानते हैं, अतह, C को केंदर मान कर और 7 सेंटी मीटर तरिज्या लेकर एक चाप खीचेंगे, जैसा कि हमने 4 में दिखाया है, हम यह भी जानते हैं कि A इसी नई बनाई गई चाप पर ह कहीं पर स्थित होगा, तो हमने जाना कि A इन दोनों खीचे गए चापों पर ही स्थित है, अतह, यह इन दोनों चापों का प्रतिछेद बिंदू है, तो इन चापों की प्रतिछेद बिंदू को A से अंकित करेंगे, और हम A, B और A, C रेखा को जोड़ेंगे, अब हमारे प त्रिभुज, D, E, F किसी कागस पर हम इसकी रचना करेंगे, और कैंची के इस्तिमाल से हम D, E, F को काट देंगे, अब हम देखते हैं कि त्रिभुज, D, E, F और त्रिभुज, A, B, C, एक दूसरे को परपूर्णता ढख लेते हैं, अर्तात उसके साथ संपाति हो जाते हैं, इस प्रकार यदि एक त्रिभुज की तीन भुजाएं, दूसरे त्रिभुज की तीनों भुजाओं के बराबर हों, तो दोनों त्रिभुज सनवागसम होते हैं, यह है SSS, सनवागसमता नियम कहलाता है, जिसे हमने पिछली अध्याय में भी पढ़ चुके हैं, इसके इस्तमाल किया है, धन्यवाद.